हेलो फ्रेंड्स, हमारी जो KVS TGT series चल रही है उसमें हम class tenth NCERT first flight को एक्सप्लेन कर रहे हैं। इसी के अंतर्गत आज जो लेसन सेवन्थ है Glimpses of India, उसका third section tea from Assam, उसको हम डिस्कस करेंगे। ऑथर के बारे में, लेसन की समरी और कंप्लीट लेसन को हिंदी में जो ट्रांसलेशन है उसकी हम करने जा रहे हैं। तो लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए friends, without wasting any time जान लेते हैं सबसे पहले अबाउट द ऑथर। और ऑथर की बात करें तो ऑथर है अरूप कुमार दत्ता। नाम से ही आप जान रहे होंगे कि ये इंडियन राइटर रहे हैं, इंडियन राइटर, नॉवलिस्ट और जर्नलिस्ट रहे हैं। एक जगह पड़ती है फ्रेंड्स आसाम में, जोरहाट। जोरहाट आसाम में पड़ती है, वहाँ ये पैदा हुए सेकेंड जुलाई 1946 को। और इनके फादर की बात करें, फादर थे गिरीश और मदर का नाम था इंदिरा दत्ता। एक प्रोमिनेंट राइटर रहे हैं जिन्होंने बुक्स लिखी यंग पीपल और एडवेंचर पर। अपना जो चाइल्डहुड है वो जो टी गार्डन थे जोरहाट आसाम में, वहाँ इन्होंने बिताया। प्राइमरी एजुकेशन जो लॉरेंस स्कूल रहा है सनावर में, हिमाचल प्रदेश में, वहाँ से पाई। सीनियर जो है, सीनियर कैम्ब्रिज एग्ज़ाम जो है वो हिमाचल प्रदेश से उन्होंने किया। पोस्ट ग्रेजुएट जो English लिटरेचर में दिल्ली यूनिवर्सिटी से 1969 में किया। As a journalist, freelance satirist, column और शॉर्ट स्टोरीज, मैगजीन और वेरियस न्यूज़पेपर्स के लिए उन्होंने लिखे और एक नेशनल लेवल की रेपुटेशन उन्होंने पाई। और ख़ास बात यह है, पद्मश्री 2018 में इनको मिला, 2018 में मिला। Illustrated Weekly of India, the Caravan, Eve's Weekly, Femina etcetera, बहुत सारे मैगजीन्स रही हैं जिनके लिए इन्होंने लिखा। तो ये तो जाना हमने ऑथर के बारे में। अब बात कर लेते हैं लेसन के बारे में। लेसन की समरी, लेसन में कुछ कैरेक्टर्स दिए हुए हैं और देखिए नाम यहाँ भी लिखा है प्रांजल। एक प्रांजल है, एक राजवीर है। जो प्रांजल है वो यंगस्टर है फ्रॉम आसाम। फर्स्ट लाइन से हमें पता लग रहा है यंगस्टर फ्रॉम आसाम। राजवीर उसका क्लासमेट है जो दिल्ली से है, दिल्ली के स्कूल में पढ़ता है। और जो राजवीर है वो जो समर वेकेशन के दौरान जो टी स्टेट्स हैं आसाम के, उनको विजिट करता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो थोड़ी सी समरी और जान लेते हैं लेसन की। देखिए होता क्या है, प्रांजल चूँकि दिल्ली में राजवीर का एक क्लासमेट है, असम से है प्रांजल। जो राजवीर है गर्मियों की छुट्टियों में प्रांजल के साथ असम को देखने के लिए जाता है। असम के रास्ते में उसे हरियाली, धान के खेत और चाय के बगान मिलते हैं। असम से चलने से पहले राजवीर बहुत सारी जानकारियाँ भी इकट्ठी करता है। वो प्रांजल को दो जो दंत कथाएं होती हैं, एनेक्डोट्स होती हैं, उनके बारे में बताता है कि चीनी और जो भारतीय जो चाय के आविष्कार में क्या बताते हैं। अब चाय के आविष्कार की बात होती है तो एक चीनी में एनेक्डोट्स है चाइना की, उसमें ये बताया जाता है कि जो चीनी हुई, जो चीनी सम्राट था वो पानी को उबाल कर पिया करता था। तो एक दिन एक पेड़ की एक टहनी जो है उस पानी में गिर जाती है और उस पानी का जो स्वाद था वो सुगंधित हो गया। तो वो टहनी जो थी, उस टहनी की जो पत्तियां थी वो चाय की पत्तियां थी। लेकिन अगर इंडियन एनेक्डोट्स की बात करें, भारतीय दंत कथा की बात करें, तो उसमें कहा जाता है कि एक बार एक बौद्ध भिक्षुक ने अपनी पलकें जो है वो काट ली थी, क्योंकि वो ध्यान मुद्रा में जो नींद से ग्रसित हो जाया करता था। अब इन्हीं पलकों से चाय के पौधे उग गए और जब इन पौधों की जो पत्तियां हैं वो गर्म पानी में डाली गई तो नींद गायब हो गई। तो ये दो एनेक्डोट्स हैं चाय का उत्पत्ति के बारे में। दोनों मित्र जो हैं प्रांजल और राजवीर मरियानी जो जंक्शन है वहाँ पर उतरे। प्रांजल के माता पिता उन्हें लेने के लिए स्टेशन पहुँचे और उन्हें धेकिया बाड़ी ले आए। उसके पिताजी जो हैं वहाँ किसके, प्रांजल के, वो एक टी गार्डन है, टी स्टेट है, उसमें मैनेजर हैं। सड़क के दोनों ओर उन्होंने टी स्टेट्स देखे, चाय की जो पत्तियां हैं उनको तोड़ने वाली महिलाएं देखी जो अपनी पीठ पर टोकरी डाले हुए जो है अपरन पहने हुए उनको तोड़ रही थी। क्लियर फ्रेंड्स? और अब एक्सप्लेन कर लेते हैं हम टेक्स्ट को। चाय गरम गरम चाय, a vendor called out in a high pitched voice. जब जा रहे थे तो चाय गरम गरम चाय, एक जो वेंडर था, फेरी वाला था, हाई पिच्ड यानी ऊंची आवाज़ में उसने कहा, आवाज़ लगाई उसने, तेजी बोल, तेज बोली में वो बोला। He came up to their window, वो उनकी विंडो तक आया, एंड आस्क्ड चाय साहब, और उसने कहा कि चाय साहब क्या आप चाय लोगे? Give us two cups, Pranjal said. Pranjal ने कहा हाँ दो कप हमें चाय दे दो। They sipped the steaming hot liquid. Steaming hot यानी जिससे भाप निकल रही हो, स्टीम निकल रही हो। उन्होंने उस भाप वाला जो हॉट जो उनका लिक्विड था उसको पिया, यानी उस चाय को पिया। Almost everyone in their compartment was drinking tea too. और लगभग हर व्यक्ति उनके कंपार्टमेंट में, उनके जो डब्बा था ट्रेन का जिसमें वो जा रहे थे, उस बोगी में लगभग हर व्यक्ति चाय पी रहा था।
Do you know that over 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world, Rajveer said. Rajveer ने कहा क्या तुम्हें पता है कि दिन भर में पूरी दुनिया में लगभग 80 करोड़ जो कप है वो चाय के पिए जाते हैं। वाओ एक्सक्लेम्ड प्रांजल। प्रांजल ने कहा अरे वाह, टी रियली वेरी पॉपुलर, कि जो चाय है वास्तव में बड़ी पॉपुलर होती है। और वर्ल्ड में आप कहीं भी जाएं, इंडिया में कहीं भी जाएं, किसी भी घर में जाएं, शुरुआत चाय से होती है। The train pulled out of the station. Pranjal buried his nose in his detective book again. जब जो है जो ट्रेन चली तो प्रांजल ने अपनी जो थी नोज थी, अपनी जो डिटेक्टिव बुक थी उसमें गड़ा ली। यानी जो जब ट्रेन चली तो प्रांजल ने फिर से अपनी जासूसी जो पुस्तक थी उसको पढ़ना शुरू कर दिया। बैरीड हिज नोज मतलब begin to read. Rajveer too was an ardent fan of detective stories. और जो राजवीर था वो भी आर्डेंट कहते हैं प्रबल, वो भी एक प्रबल और <coughs> फैन कहते हैं समर्थक, वो भी डिटेक्टिव जो स्टोरीज हैं, जासूसी कहानियां हैं, उनका एक प्रबल समर्थक था, प्रशंसक था। But at the moment he was keener on looking at the beautiful scenery. लेकिन इस समय वो जो खूबसूरत दृश्य है, ब्यूटीफुल सीनरी है, उसको देखने का उत्सुक था। कीनर कहते हैं उत्सुक और इच्छुक। It was green green everywhere, हर जगह हरियाली ही हरियाली छाई हुई थी। Rajveer had never seen so much greenery before. Rajveer ने इससे पहले कभी इतनी ग्रीनरी नहीं देखी थी। भाई असम का अगर कोई दृश्य हो और दिल्ली का हो तो ऑब्वियसली दिल्ली में ग्रीनरी का कोई मतलब नहीं होता और उस लेवल की ग्रीनरी कभी आदमी नहीं देख सकता जो असम में या मेघालय में या नॉर्दर्न ईस्ट में रहने वाला व्यक्ति देखता है। Then the soft green paddy field gave way to tea bushes. और उसके बाद क्या देखता है कि जो धान के पेड़ थे, धान के पौधे थे, पेड़ नहीं कहना चाहिए, जो नरम हरे धान के खेतों थे, खेत थे, उनकी जो जगह है वो चाय की झाड़ियों ने ले ली थी। यानी धान के खेत अब समाप्त हो गए थे और जो टी बुशेस है, चाय की जो झाड़ियां हैं, वो दिखाई देने लगी थी। चाय का जो पौधा होता है वो झाड़ी नुमा होता है। It was a magnificent view, और वास्तव में ये बड़ा एक शानदार दृश्य था। Against the backdrop of densely wooded hills, a sea of tea bushes stretched as far as the eye could see. और घने पेड़ों पेड़ों वाली पहाड़ियों के पष्ट पटल पर दूर तक जहां भी द आई कुड सी, यानी जहां भी नजर जाए वहां चाय की झाड़ियां हैं, उनका एक सी, और यानी उनका एक समुद्र जो है वो सी ऑफ टी बुशेस, एक समुद्र की तरह वो फैली दिखाई पड़ती थी। यानी इस तरह से वहाँ चाय ही चाय दिख रही थी जैसे मानो कोई चाय का समुद्र हो।
चाय के पौधों का। Dwarfing the tiny tea plants were tall sturdy shade trees and amidst the orderly row of bushes busily moved doll like figures. और चाय के जो छोटे पौधों को बोना करते हुए, यानी ड्वार्फिंग द टाइनी टी, यानी ड्वार्फ यानी छोटा करते हुए, बोना करते हुए, लंबे जो स्टर्डी कहते हैं ठाड़े, यानी एक फॉर्म कहने चाहिए, दृढ़ कहना चाहिए, जो शेड ट्रीज एंड अमिडस्ट, और जो दृढ़ पेड़ थे, बड़े पेड़ थे, छायादार पेड़ थे, और उनके बीच में करीने से जो है एक सीक्वेंस में जो झाड़ियां हैं वो ऐसे लगी हुई थी जैसे कि कोई गुड़िया हिलती हो। Busily moved like doll like figure, बिल्कुल गुड़िया की तरह वो आकृति जो है लगती थी। और वास्तव में दीजिए देखिए गुड़िया किसको कहा है, गुड़िया जो है जो वो टी बुशेस थी, वहाँ पर जो महिलाएं वहाँ काम कर रही थी उन कतारों में, उनको वो गुड़िया कहा है, doll like. In the distance was an ugly building with smoke billowing out of tall chimneys. और थोड़ी दूरी पर उन्हें क्या देख देखते हैं, एक स्मोक बिलोइंग, बिलोइंग कहते हैं तरंगों में लहराता हुआ, बड़ी बड़ी जो तरंगें होती हैं, राइजिंग इन बिग वेव्स। थोड़ी दूरी पर एक अगली बिल्डिंग यानी एक भद्दी सी इमारत थी, भद्दी सी बिल्डिंग थी, जिसकी जो चिमनीज थी, लंबी चिमनियाँ थी, उनसे तरंगों में लहराता हुआ जो है धुआं निकल रहा था। Hey a tea garden, Rajveer cried excitingly. अरे एक चाय का बगीचा, राजवीर क्राइड एक्साइटेडली, राजवीर जो है वो चिल्लाया। क्या देखता है उसने? उसने देखा चाय का बगीचा, देखो एक चाय का बगीचा। Pranjal who had been born and brought up on a plantation didn't share Rajveer's excitement. और चूंकि प्रांजल था, प्रांजल तो ऐसे ही बागान में पैदा हुआ था, तो वहीं पर वो पैदा हुआ, वहीं उसका पालन पोषण हुआ, तो उसने कोई भी जो राजवीर का एक्साइटमेंट था उस पर कोई भी ध्यान नहीं दिया। डिडंट शेयर यानी he didn't notice Rajveer's excitement. Oh this is tea country now, this is tea country now. अरे ये तो अब टी कंट्री है, एक चाय का प्रदेश आ गया है। उसने कहा Assam has the largest concentration of plantation in the world. और जो असम है, असम में विश्व के सबसे बड़े जो है वो चाय के बगीचे हैं। You will see enough gardens to last you a lifetime. और अपनी पूरी ज़िंदगी में भी आप इनको पूरा नहीं देख सकते, इतने टी स्टेट जो है वो असम में है। I have been reading as much as I could about tea, Rajveer said. Rajveer ने कहा कि मैं तो काफ़ी कुछ चाय के बारे में पढ़ता रहता हूँ।
No one really knows who discovered tea but there are many legends. किसी को वास्तव में नहीं पता कि चाय की खोज किसने की, लेकिन इसके बारे में बहुत सारी लीजेंड्स हैं, दंत कथाएँ प्रचलित हैं। What legends, कौन सी दंत कथाएँ? Well, there's the one about the Chinese emperor who always boiled water before drinking it. एक अच्छा, एक दंतकथा है एक चीन के एम्परर के बारे में, चीनी सम्राट के बारे में, जो हमेशा पानी को पीने से पहले बॉयल करता था। One day a few leaves of a twig burning under the pot fell into the water, given giving it a delicious flavour. एक दिन क्या होता है, जो चाय है, जब वो जो बर्तन था, बर्तन के नीचे जो जलती हुई टहनियाँ थी, उनमें से कुछ जो पत्तियाँ हैं, वो पत्तियाँ जो हैं उस वाटर में गिर गई और उस उन्होंने इसको एक डिलीशियस फ्लेवर दिया, एक बड़ा सुगंधित जो है स्वाद वो दिया। It is said they were tea leaves. ऐसा कहा जाता है कि वे चाय की पत्तियाँ थी। Tell me another scoffed Pranjal. Pranjal ने हंसी में कहा, स्कॉफर्ड यानी स्कॉफ्ड हंसी में कहा, प्रांजल ने हंसी में कहा कि मुझे दूसरी दंत कथा सुनाओ। We have an Indian legend too. उसने कहा कि इस बारे में एक इंडियन लीजेंड भी है। Bodhi Dharma an ancient Buddhist ascetic. Bodhi Dharma एक प्राचीन जो बौद्ध तपस्वी था, बौद्ध एसेटिक था। Cut off his eyelids because he felt sleepy during meditation. उसने अपनी आईलिड्स को यानी अपनी पलकों को काट लिया था क्योंकि मेडिटेशन के दौरान उसे नींद आ जाती थी, वो स्लीपी हो जाता था। Ten tea plants grew out of the eyelids. और इन आईलिड्स से दस चाय के पौधे उत्पन्न हुए। The leaves of these plants when put in hot water and drunk vanish sleep. और जब इन पौधों की पत्तियां गर्म पानी में डाली गई तो उसको पीने से जो नींद है वो वैनिश हो गई, यानी वो भाग गई। Tea was first drunk in China, Rajbir added. Rajbir ने कहा कि चाय सबसे पहले चीन में पी गई। As far back as twenty seven hundred B C, और लगभग सत्ताईस सौ ईसा पूर्व, यानी लगभग अब से पाँच हज़ार साल पहले। In fact words such as tea, चाय और चीनी आर फ्रॉम चाइनीज। यहाँ तक कि चाय और चीनी जैसे शब्द जो हैं वो कहाँ से आए? वो चाइना से आए। Tea came to Europe only in the sixteen century and was drunk more as medicine than an beverage. और जो चाय है वो यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी, सोलहवीं शताब्दी में ही आ गई थी और इसे एक वेवरेज, वेवरेज कहते हैं पेय पदार्थ, जो वाटर के अतिरिक्त जो भी पेय पदार्थ होता है उसको वेवरेज कहा जाता है। तो वेवरेज के जो वेवरेज के रूप की बजाय ये एक मेडिसिन के रूप में पी जाती थी, यानी औषधि के रूप में चाय पी जाती थी।
The train clattered into Mariani junction, और जो ट्रेन है क्लैटर्ड यानी लड़खड़ाती हुई पहुंची, खटखट की आवाज़ करते हुए पहुंची Mariani junction. The boys collected their luggage, लड़कों ने अपना सामान इकट्ठा किया, and pushed their way to the crowded platform, और जो क्राउडेड प्लेटफॉर्म था यानी भीड़ भरा भरा जो प्लेटफॉर्म था उस पर वो चल पड़े। Pranjal's parents were waiting for them, Pranjal के माता पिता उनका इंतज़ार कर रहे थे। Soon they were driving towards Dhakiabari, और जल्दी ही वो धेकियाबाड़ी की ओर चल पड़े। The tea garden managed by Pranjal's father, वह वो चाय का बागान था जिसको प्रांजल के पिता मैनेज करते थे। एन आवर लेटर, एक घंटे के बाद, the car veered sharply off the main road. Veered कहते हैं तेज मोड़ पर काट जाना यानी घूम जाना, वियर्ड। क्लियर? शार्पली मानी तेजी से, ऑफ द मेन रोड। अब एक जगह चलते हुए जो थी, जो कार ने एक तेज मोड़ को काटते हुए जो मेन रोड थी उसको छोड़ दिया। They crossed a cattle bridge and entered Dhakiabari tea estate, और उन्होंने जो था एक कैटल ब्रिज यानी एक खाई के ऊपर बने पुल को पार किया और जो धेकियाबेड़ी था, धेकियाबेड़ी के में जो टी स्टेट था वहां पर वो एंटर हो गए। On both sides of the gravel road were acre upon acre of tea bushes, और जो ग्रेवल रोड थी यानी ग्रेवल रोड बजरी की जो रोड थी उसके दोनों साइड जो था एकड़ से एकड़ तक यानी कई कई एकड़ में जो टी बुशेज हैं, चाय की जो झाड़ियां हैं वो फैली हुई थी। All neatly pruned to the same height, जो सेम हाइट तक कटी हुई थी। प्रून्ड यानी करीने से कटी हुई थी। Groups of tea pluckers with bamboo baskets on their backs wearing plastic aprons, और जो टी प्लकर्स हैं, चाय तोड़ने वाले वालों के जो समूह हैं, जिन्होंने बैम्बू बास्केट ले रखी थी अपनी कमर पर, बैम्बू से बनी बास्केट बांधे हुए थे और प्लास्टिक के एप्रॉन पहने हुए थे, प्लास्टिक के कपड़े वो पहने हुए थे, were plucking the newly sprouted leaves, वो जो नई जो न्यूली स्प्राउटेड यानी जो नई कोपलें होती हैं उनको वो तोड़ रहे थे, नई पत्तियों को तोड़ रहे थे। Pranjal's father slowed down to allow a tractor pulling a trailer load of tea leaves to pass. Pranjal के पिता ने अपनी कार की गति को धीमी की और एक जो ट्रैक्टर था, ट्रैक्टर जानते हैं आप, जिसमें <coughs> लोड था, trailer load of tea leaves, चाय की पत्तियां जिसमें लोड थी, उसको ट्रॉली जो है वो लादे हुई थी, उसको गुजरने दिया। This is the second flush or sprouting period, isn't it, Mister Barua?
यह दूसरी फसल या अंकुरण का समय है। सेकंड फ्लश यानी दूसरी फसल का और स्प्राउटेड पीरियड यानी अंकुरण का समय है। Isn't it Mister Barua, Rajveer asked. Rajveer ने पूछा क्या ऐसा नहीं है बरुआ? It's last from May to July and yields the best tea. यह मई से जुलाई तक का समय होता है और इसमें सबसे बढ़िया जो है चाय पैदा होती है। You seem to have done your homework before coming. ऐसा लगता है कि तुमने यहाँ आने से पहले काफ़ी होमवर्क किया है, यानी काफ़ी अच्छी जानकारी इस विषय में हासिल की है, प्रांजल के फादर ने आश्चर्य से कहा। यस मिस्टर बरुआ, हाँ बरुआ जी, राजवीर एडमिटेड, राजवीर ने स्वीकार किया। But I hope to learn much more while I am here, लेकिन मुझे जब तक मैं यहाँ रहूँ मुझे और अधिक सीखने की उम्मीद है। अच्छा, और इसी के साथ ये जो हमारा लेसन है ये कंप्लीट हो जाता है। टेक्स्ट हमने पढ़ा फ्रेंड्स, और अभी तक Million Minds English एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर से आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ भी एमसीक्यू सीरीज चल रही है, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, शेयर करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पर आए सबसे पहले आप तक पहुँचे। And now thanks for watching this video.